ये आगए हम उत्राखन के घडवाल में और घडवाल के गाउं में जिसका नाम है डोब और गाउं में पहुँचने के लिए ये सारी चड़ाई चड़के आपको जाना है एक्चली ये पहाडी गाउं है तो ये गाउं भी पहाड पे बसा है तो आपको बहुत सारा चड़ाई चड़के बाद में गाउं आता है और जब आप चड़ाई चड़ोगे तो आपको बहुत ही सुन्दर गाउं के नजारे देखने मिलेगे सो गड़वाल के सारे ही गाउं ऐसे चड़ाई पे बने हुए है गाउं के उचे नीचे रास्ते और रास्तों में ऐसा नजारा देखते देखते आप गाउं पहुँच जाओगे सो गड़वाल के ये गाउं का भी सुन्दरता एक अलगी है ऐसे चड़ाई चड़के आपको गाउं जाना है ये बहुत ही अच्छा लगता है ऐसा experience मैंने कभी नहीं किया है कि ऐसे परवतों पे चड़के आप गाउं पहुँचे और परवतों पे चड़के गाउं पहुचने के टाइम आपको इतने सुन्दर नजारे दिखाई देते हैं कि आपकी आखे ही नहीं हट पाती है और वो दिन काफी बारिश थी तो बारिश में तो गाउं के रस्तों के नजारे ही कुछ अलग थे माहला नीचा सौंगे लिवोनी कठन हो मेरा हे दगड़ा दोर चले जोला दिखती है सिखेली मौज मनौला और काफी चड़ाई चड़ने के बाद ये आ गया गाउं पर हमारा गर गाउं गाउं में और भी ऊपर चड़ाई पर है तो हमें और थोड़ी चड़ाई करके हमारे घर के और पहुंचना है यह है गड़वाल के गाउं के घर आप देख सकते हो कितना प्यारा नजारा है और सब घर के भार अपने ही खेती लगी हुई है तो यहाँ पे उन लोग खेती करते हैं और फ्रेश खाते हैं तो यह देखते देखते घर की और जाने का मज़ा ही कुछ अलग है कोल चन वे बिनाने रेणों महला नीचा सोंगी लीवोणी कठन हो मेरा है दगड़ा दोर चली जोला दिखती है सिखेली मज मनोला कोल चन वे बिनाने रेणों महला नीचा सोंगी लीवोणी कठन हो मेरा है दगड़ा दोर चली जोला कोल चन वे बिनाने रेणों महला नीचा सोंगी लीवोणी कठन हो मेरा है दगड़ा नीचा सोंगी लीवोणी कठन हो मेरा है दगड़ा दोरे चली जोला, दिखती है सिखेली मौमज मनोला दैरवेगे गउमा हे सुवार त्यारा बाना बदे नाम तुभीवेगेई केल्या म्यारा बाना मेरा भी कोल चेन द्वेवेनानी रेणों महलानी चसोंगी लीबोनी कठन हो मेरा हे दगड़ा दोरे चली जोला दिखती है सिखेली मौमज मनोला गाउं में हमने आधी चड़ाई तो चड़ली और ये है गाउं का मंदिर तो यहाँ पे रोज सुवा शाम आरती होती है बहुत ही खुबसूरत माता का मंदिर है और आप गाउं का नजारा देख सकते हो इतना प्यारा नजारा है कि आपकी आँखे ही नहीं हटेगी तो गड़वाल को ऐसे ही ब्यूटिफूल नहीं कहा गया है ये सारे नजारे ये गड़वाल के गाउं देखके आपको भी पता चलेगा कि गड़वाल कितना ब्यूटिफूल है और गड़वाल में ऐसे बहुत सारे गाउं है जो ऐसे ही ब्यूटिफूल है और ये है लिम्बा का पेड़ ये बहुत बड़ी साइस के नीम्बू होते है जिसको गड़वाल में लिम्बा बोलते है तो ये है लिम्बा का पेड़ ये आप आपकी सबजी डाल में भी डाल सकते है पर गड़वाली इसका एक बहुत ही पॉपिलर चीज बनाते है जिसको खटाई बोलते है उसमें काफी सारे मसाले पड़ते है और वो इतना टेस्टी होता है खटाई के मैं आपको बता नहीं सकती हूँ तो चलिए अभी हम हमारे घर के बहुत ही नजदीक पहुंच गए तो अभी चड़ाई थोड़ी खतम हुई अभी सारी उतराई है और उतरते उतरते हम हमारे घर की और पहुंच जाएगे माय लाणी चसोंगी वीवोणी कठन हो मेरा है दगड़ा दोर चली जोला दिखती है सिखेली मोज मनोला दैर वेगे गउमा है सुवार त्यारा बाना बदे नाम तो बिवेगे ही केल्या म्यारा बाना मेरा भी कोल चन दोर बिनाने रेणों माय लाणी चसोंगी वीवोणी कठन हो मेरा है दगड़ा दोर चली जोला दिखती है सिखेली मोज मनोला दैर वेगे गउमा है सुवार त्यारा बाना बदे नाम तो बिवेगे ही केल्या म्यारा बाना मेरा भी कोल चन दोर बिनाने रेणों माय लाणी चसोंगी वीवोणी कठन हो मेरा है दगड़ा दोर चली जोला दिखती है सिखेली मोज मनोला दैर वेगे गउमा है सुवार त्यारा बाना बदे नाम तो बिवेगे ही केल्या म्यारा बाना मेरा भी कोल चन दोर बिनाने रेणों माय लाणी चसोंगी वीवोणी कठन हो मेरा है दगड़ा दोर चली जोला दिखती है सिखेली मोज मनोला और फाइनली हम घर की और पहुँच गए बहुत सारी चड़ाई उतराई करके हम फाइनली घर की और पहुँच गए और ये है हमारा डोब में घर और मुझे तो ये चड़ाई उतराई में बहुत ही मज़ा आया कुछ एक अलगी एक्सपीरिंस था और ये है हमारा डोब का घर बहुत ही जल्दी आपको मिलती हूँ और एक घरवाल की वीडियो के साथ तब तक के लिए मेरी चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूल झाल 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 झाल